हमारे जीवन के आसपास बहुत सी चीजे विद्धमान है लेकिन जब तक हम उसके गुन और प्रभाव से इंभिग्य है तब तक उसका लाब नहीं उठा पाते हैं जी हाँ हम अख्रोट वॉलनट की बात कर रहे हैं ये अख्रोट भी हमारे लिए बहुत ही फाइदे मंद है अ पात ही इसमें उमेगा 3 भी पाया जाता है जो हमारे दिल को स्वस्थ रखता है अख्रोट बहुत ही बलवर्धक है ह्रिदय को कोमल करता है ह्रिदय और मस्तिष्क को पुष्ट करके उत्साही बनाता है इसकी भुनी हुई गिरी सर्दी से उत्पन खांसी में लाबदायक है और यह बात पित टी भी हृदय रोग बुधिर दोश्वात प्रक्त और जलन को नाश करता है आप अख्रोट का सेवन 10 ग्राम से 20 ग्राम तक की मात्रा में कर सकते हैं अख्रोट खाने की सही विधी 20 ग्राम अख्रोट को एक गिलास दूट में डाल कर उबाल ले उबलने के पाद इसमें मिश्री डाल कर अच्छी तरह से मिला ले फिर थोड़ी देर बाद इस मिश्रन का सेवन करी अख्रोट के सेवन से स्मरंड शक्ती बढ़ती है इसमें मौजूद विटामिन E, ओमेगा 3 तथा एंटियोक्सिडेंट तत्व मस्तिश को स्वस्थ बनाने में मदद करते हैं अख्रोट में मौजूद विटामिन और खनिच तत्व उम्र के साथ होने वाली दिमागी कमजोरी को भी दूर रखने का काम करता है ओमेगा 3 की कमी से तनाव कुस्सा और चिर्चिरापन भी हो सकता है लेकिन अख्रोट के सेवन से इन सभी परेशानियों से बचा ज जाती है यह अच्छे कॉलेस्ट्रोल को बढ़ाता है और हानिकारक कॉलेस्ट्रोल को कम करने का का म करता है अगर आपको पत्री की शिकायत है तो साबक चिलके और गिरी सहित अख्रोट को कूट छानकर एक चमच सुबह शाम ठंडे पानी में कुछ दिनों तक नियमित पत्री दोनों ठीक होती है जिन लोगों को फुंसियां अधिक निकलती हो तो एक साल तक रोजाना प्रतिदिन सुबह के समय पांच अख्रोट सेवन करते रहने से हमेशा के लिए लाब हो जाता है दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक श